नमस्ते हिंदुस्तान, कैसे हैं? आज सही मायने में अगर कोई भी विपक्षी ये कह देना आज कि आज जो इजराइल कर रहा है ये हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को, हमारे रक्षा मंत्री को, गृह मंत्री AmitShah को सीखना चाहिए, कुछ सबक लेनी चाहिए। आज, आज कहती हूं, आज मैं अभी इसी वक्त से बीजेपी का साथ देना छोड़कर विपक्षी को वोट देना शुरू कर दूंगी। दोस्तों, ये जो अगर बात कही जा रही है ना कि इजराइल को कोई अगर छेड़ता है तो इजराइल छोड़ता नहीं है, क्योंकि ये पहला वो देश है जिसे मैं देख रही हूं ना उनको दुनिया की परवाह है ना दुनियादारी की परवाह है। वो चार लोग क्या कहेंगे और वो चार देश क्या सोचती है हमारे बारे में, उसकी परवाह किए बिना अभी आज की मैं ताजा खबर बताती हूं आपको दोस्तों। शनिवार को शाम एयर स्ट्राइक करके IDF ने, इजरायली डिफेंस फोर्स ने बारह मंजिला, उस बारह मंजिला अपार्टमेंट को तहस नहस कर दिया है जहां पे एसोसिएट प्रेस, अल जजीरा, जैसे कि एनडीटीवी, मा-, माफी चाहूंगी, अल जजीरा, अल जजीरा सहित कई मीडिया समूहों के ऑफिस थी और उस पूरे बारह मंजिले ऑफिस को तहस नहस कर दिया है air strike Israel, air strike में इजरायली डिफेंस फोर्स ने। और इतना ही नहीं, इस फोर्स ने जब से एयर स्ट्राइक करना शुरू किया उससे हमले से करीब एक घंटे पहले IDF ने रिहायशी इलाकों के लोगों को चले जाने के लिए कहा कि वहां पर आम आदमी भी होंगे, क्योंकि हमास के बारे में तो अच्छे तरीके से आपको अभी तक पता चल गया होगा कि हमास अपने ठिकानों को वहीं पे बनाता है, अपने ठिकाने वहीं बनाता है जहां पे आम आदमी रहते हैं, जिससे कि आम आदमी के आड़ में छुपकर वो हमला कर सके और आम आदमी के आड़ में वो अपने आप को बचा सके। इसलिए हमास अपने ठिकाने हमेशा वही बनाता है और उन्हीं के आड़ में रहकर हमला करता है। ठीक IDF ने आज एक घंटे पहले इन्फॉर्म किया कि वो इन बिल्डिंग्स पे हमला करने जा रही है, इसे खाली कर दिया जाए। और इसके बारे में आपको बता दूं, कुछ ही सेकंड पूरी बिल्डिंग तबाह हो चुकी है। इससे पहले इजराइल और हमास के बीच जारी जंग में एक सौ छब्बीस लोगों की मौत हुई है। और इस हमास की जो जबरदस्त, इससे पहले भी हमास के हमले हुए थे, लेकिन हमास के हमले से और भी बहुत लोग रो रहे थे कि हमास के हमला क्यों हुआ, हमास पे हमला नहीं होना चाहिए, क्योंकि DhruvRathee जैसे लोग हैं जो कहते हैं कि आज हमास ने हमला अगर कर दिया तो हमास के हमले पे इजराइल ने एक्शन क्यों लिया, इजराइल को शांति बनाए रखना चाहिए था। मतलब हमें ये सबक सीखना चाहिए DhruvRathee से, अगर कोई देश हम पे हमला कर रहा है, हमारे आम नागरिक को मार रहा है, तो हम उनके ऊपर पूछें, वो भी बहुत आग्रह करके, क्या हम आपके ऊपर फूलों की बारिश करें, क्या ऐसा पूछना चाहिए था? ठीक है DhruvRathee जी, अगले इस कमेंट सेक्शन में ऐसे बहुत लोग होंगे जो DhruvRathee के बहुत प्रिय भक्त होंगे, तो वो मुझे इसका कमेंट सेक्शन में इंफॉर्मेशन जरूर दे। इसके अलावा दोस्तों मैं आपको बताऊं, अभी पूरे विश्व में सिर्फ यही बात चल रही है कि किस तरीके से चारों तरफ से बम वर्षा हो रही है इजराइल और हमास में, किस तरीके से जेरूसलेम में पहली बार फिलिस्तीनियों के द्वारा बम अटैक हुए और उसके जवाब में जो इजराइल शुरू हुई है वो बंद होने का नाम ही नहीं ले रही है। और उनको शांत करने के लिए आज अमेरिका, ब्रिटेन और यूरोपियन संघ के तरफ से इजराइल और हमास में बात चल रही है कि कैसे भी इस जंग को, इस वॉर को, इस युद्ध को रोका जाए, क्योंकि अब फिलिस्तीनियों को और हमास के जो जितने भी सैनिक हैं उनको ये लगने लगा है कि इजराइल किसी भी वक्त बॉर्डर क्रॉस करके उनके देश में प्रवेश कर सकता है और वो ये वक्त ज़्यादा दूर नहीं होगा कि उन्हें अपने देश में तहस नहस कर दे, उनके देश में घुसकर। इसलिए उन्हें बताया गया है उनके सैनिकों को द्वारा, उनके कमांडोज के द्वारा, उनके सीनियर्स के द्वारा कि आप अपने जो भी उनके छुपने का जगह है उसमें छुप जाए, क्योंकि अब शायद इजराइल को रोकना मुश्किल हो गया है। दोस्तों इतना ही नहीं, इजराइल के हमले पर इस पे खान सर हमारे, उनका कहना यह है कि अगर इजराइल के ऊपर हमास ने हमले किए तो इजराइल ये बार बार क्यों बता रहा है कि मेरे ऊपर लगभग 1500 रॉकेट फेंकी गई हैं, पर उन्हें यह बताना चाहिए एज पर खान सर कि अगर 1500 रॉकेट फेंकी गई हैं तो उससे हमला हुआ तो कितने लोगों की जानें गई हैं, कितनी नुकसान हुई है, मुश्किल से 8 या 7 लोग। लेकिन आप ये देखो कि अगर हमास के तरफ, अगर हमास को जो रॉकेट फेंकी गई है, जो इजराइल की तरफ से स्ट्रोक की गई है, उसमें कितने लोगों की जानें गई हैं। अरे खान सर जी, आप क्या कहना चाह रहे हो, आप बहुत कंफ्यूज हो। आपको समझना चाहिए कि आप उन्हें अगर ये हिदायत दो फिलिस्तीनियों को और हमास आतंकवादियों को कि अगर आप अपने बच्चों को मदरसे में ना पढ़ाकर अगर किसी स्कूल में पढ़ाएं तो शायद आपके बच्चे भी समझ सके ये हायर टेक्नोलॉजी और ये किस तरीके से ऐसे रॉकेट बनाए जाते हैं जिससे फेंकने पर कुछ फर्क पड़े, ना कि मजाक बने, जो कि आज के वक्त में फिलिस्तीनियों का हो रहा और हमास का हो रहा है। किस तरीके से गाजा का बाजा बजा के रख दिया है आज यहाँ पे इजराइल ने। और दोस्तों इसके बाद मैं आपको ये भी बता दूं कि शुरुआती दौरे पे 1500 रॉकेट लगभग लगभग अंदाजा ये माना गया था कि जिस तरीके से रॉकेट जो फेंका है हमास ने, ये अंदाजा शुरू में माना जा रहा था कि 25 से लेकर छब्बीस हजार रॉकेट फेंकेंगे हमास, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। और जो आयरन डोम इनके पास है उनके बदौलत इनकी रॉकेट सिर्फ और सिर्फ एक मजाक बन के रह गए और इन्हीं के ऊपर भारी पड़ गए। तो जिस तरीके से आज पूरा इनका मीडिया हाउस, ये 12 मंजिल बिल्डिंग आज तहस नहस हो गई है और इससे अब हमास क्या करता है और ये जो तीन देश की जो संघ बैठकर बैठक करके इन्हें जो शांत करने की कोशिश कर रही है और नियंत्रण बनाने की कोशिश कर रही है, इसका क्या परिणाम होता है और ये जंग और कितने दिनों तक चलेगा, क्योंकि हमारे देश में तो वैसे भी जितने भी लिबरांडू गैंग हैं, क्योंकि इससे पहले आप देख लीजिए अभी कांग्रेस के एक नेता हमारे कहते हैं अल्लाह सत्यानाश करे इनका। अरे इजराइल के सत्यानाश करे, भारत का क्या लेना देना है जो आप सत्यानाश करना चाहते हो? और आपको फिलिस्तीनियों के लिए और हमास जिसको कि आप आतंकवादी मानते ही नहीं हो, उनके लिए इतना दुख क्यों हो रहा है? किस बात का दर्द है आपको? अगर हमास के आतंकवादी ग्रुप, वो हमास, वो गाजा जिसने अगर मैं कहूं तो हमेशा उन जगह ठिकाने पे अपना एक अपना ठिकाना बनाते हैं जहां पे ना ही कोई रोजगार है, क्योंकि जो भी अगर बाहर से जितने भी बाहर के देश हैं अगर थोड़ा बहुत उनका अगर इनकम कराना चाहते हैं या उनकी मदद करने की भी कोशिश करते हैं, क्योंकि वहां पे कुछ आम जनता भी रहती है, आम नागरिक भी रहती है, उनकी अगर मदद करना भी चाहती है तो वहां के जो सरकार है, वहां के जो ट्रुप है, उन पैसों का हथियार खरीदने में, हथियार बनाने में इस्तेमाल कर लेती है, जिससे कि आम नागरिक को कोई मदद मिल नहीं पाती है। तो भारत के नागरिक आज जो कि ये कह सकते थे कि हमें भी देश में एकता होनी चाहिए, क्योंकि अगर हमारे देश में अगर आज एकता होती तो शायद जो इजराइल जो सिर्फ और सिर्फ इतने कम आबादी वाली देश है, अराउंड समथिंग 98 लाख आबादी है, और इसके बाद भी ऐसी टेक्नोलॉजी, ऐसी एकता है वहां पे कि इतना बड़ा मिशन अकेले ही आज तय कर रही है। उन्हें किसी और देश का कोई साथ नहीं चाहिए, कोई सपोर्ट, कोई सपोर्ट नहीं चाहिए। और इसकी बड़ी बात भी, सामने वाले देश क्या कह रही है उससे भी उनका कोई लेना देना नहीं है। जैसे हमारे देश में क्या होता है, हमारे देश में ये होता है कि सिर्फ ट्विटर पे वॉर चलता है, आंदोलन होती है, और इससे भी ज्यादा कुछ ना हो तो रोड पे निकल जाओ, बिजली के बारे में बोल दो, रोड पे जाके रोड बंद कर दो, रेलवे बंद कर दो, दंगे फुरका दो, कुछ इससे भी ज्यादा कुछ ना हो तो आपस में लड़ लो, क्योंकि आज के टाइम में हमारे इंडिया में सिर्फ ट्विटर बाज ही रह गए हैं और इससे ज्यादा कुछ भी नहीं। सीखें कुछ इजराइल से, सीखें कि सबक कैसे सिखाना है और अपने देश के लिए कैसे खड़ा होना है। आज हमारे देश में एकता होती तो शायद ये जवाब हम भी दे सकते थे। हमारा हिंदू राष्ट्र हिंदुस्तान बच सकता है अगर एकता हिंदुओं में हो तो। विचार कीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।